आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे इल्यूमिनाटीज। आपने इनका नाम सुना होगा, Illuminati. भैया इनका तो बड़ा क्या कहते हैं कि ऐसा बोला जाता है कि आज वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, ये बड़े बड़े लोग हैं, सब Illuminati का हिस्सा है। ये पूरी दुनिया को कंट्रोल करना चाहते हैं, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इनको बनाना है। तो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, हम इल्यूमिनाटीज पे बात करेंगे। तो कौन है Illuminati? देखिए, Illuminati का जो लैटिन वर्ड है कहते हैं इल्यूमिनेटस, यानी कि इनलाइटेंड। एक मई सत्रह सौ छिहत्तर में, ये वही वक्त है जब अमेरिका में वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी शुरू हुआ था, बट इसका उससे कोई लेना देना नहीं है। बवेरिया में इस सीक्रेट सोसाइटी को फाउंड किया। देखिए, उस समय बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटी चलती थी। क्यों चलती थी? इसलिए चलती थी क्योंकि उस समय चर्च का पूरा हस्तक्षेप, हालांकि सत्रह सौ छिहत्तर आते आते चीजें काफी कंट्रोल में होने लगी थी, लेकिन चर्च का पूरा का पूरा कंट्रोल था। आप धर्म के खिलाफ आवाज नहीं उठा सकते थे। सरकार जो थी वो डेस्पोटिक थी, राजा डेस्पोटिक था, राजा महाराजा का रूल था। साइंस की बात नहीं कर सकते थे आप, लोगों को फ्रीडम नहीं था। तो अब लोग इतना तंग आ गए थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, ये सोसाइटी को बनाना बहुत ज्यादा जरूरी था। इसी सीक्रेट सोसाइटीज में फ्री मेसन्स, कार्बोनेरी, यही बाद में इटली को यूनिफाई करेंगे, राष्ट्रवाद आएगा। तो ये जो सीक्रेट सोसाइटी थी, बहुत सारी इस तरीके की सीक्रेट सोसाइटी जो है, क्योंकि सरकार इतनी निर्दयी हो गई थी इसलिए बनाई गई थी। अब Illuminati भी इसीलिए बनाया गया था, पांच लोगों ने मिलके इसको बनाया था। अब क्यों बनाया था? ये नया वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो क्रिएट करना चाहते थे। That's it. नया वर्ल्ड ऑर्डर, पूरी दुनिया को बदल के रखना चाहते थे। क्यों बदल के रखना चाहते थे? क्योंकि दुनिया में बहुत ज्यादा अन्याय है, तो धर्म की वजह से है ये, ये राजाओं की वजह से, सरकारों की वजह से, तो इनको खत्म कर दो, पूरी दुनिया में रेवोल्यूशन लेके आओ, क्रांति लेके आओ और एक नई दुनिया बना दो जो कि ना ही किसी धर्म को मारे, ना ही किसी भगवान को माने। ये एक नई दुनिया हो। ये इनका मेन एम था। किसी भी तरीके के अंधविश्वास से एकदम ही अपोज करते थे। और ऐसा बोला जाता है कि बहुत सारे जो असैसिनेशंस हुए हैं, जो रेवोल्यूशंस हुए हैं, वो इन्हीं Illuminati में करवाए हैं। ये चीज है। तो ये जो ग्रुप था उस समय एनलाइटनमेंट, प्रबोधन काल ऑलरेडी चल रहा था, तो ये group it was inspired by the ideals of enlightenment. अट्ठाईस साल के Canadian professor canon law Adam Weishaupt, वैसे आपको बता दूं बवेरिया जर्मनी में है, बवेरिया हिल्स, हिटलर का भी यहीं पे बहुत बड़ा बंगला था, तो इन्होंने बनाया था ये। और यही बताते हैं कि भाई रीजन और फिलैंथ्रोपी एक अच्छी लिए Illuminati बनाया गया था कि ये बहुत ज्यादा जरूरी है अपोज करना। कहीं कहीं आप इसमें देखेंगे कि Illuminati मार्क्सिस्ट आइडिया से भी काफी ज्यादा रिलेट करता है कि सरकार नहीं होनी चाहिए, रिलीजन को खत्म कर दो, धर्म नहीं होना चाहिए, ये चीज है।
अब पहले इसका नाम Illuminati नहीं था, बाद में इसका नाम इल्यूमिनाटीज रखा गया। हम ये देखते हैं, तो यही चीज है। और अगर आप इनके उसको भी देखेंगे जो जनरल स्टेटस थे, यही था कि हम इनजस्टिस को खत्म कर देंगे और ये जो दुनिया हमको डोमिनेट कर रही है इसको भी खत्म कर देंगे। इल्यूमिनाटीज के अंदर फ्री मेसनरी भी थे। अब ऐसा बोला जाता है बहुत सारे फ्री मेसन्स ने इल्यूमिनाटीज को ज्वाइन किया पहले से till the end of the thirteenth century तक ये रही हैं। और बहुत सारी कॉन्स्पिरेसीज थ्योरीज फ्री मेसनरी से, conspiracy थ्योरी आप समझते हो, conspiracy थ्योरी जैसे एक conspiracy थ्योरी भी बहुत चली थी कि जो वो हिलेरी क्लिंटन है, जब डोनाल्ड ट्रंप के साथ चुनाव लड़ रही थी, हिलेरी क्लिंटन एक पीडोफाइल है, ये बच्चों को, बच्चों का शारीरिक शोषण करती है और ये भी Illuminati इसके अजीबोगरीब ये काम करती है। एक पिज्जा पार्लर के नीचे जो है इसने अपना पूरा का पूरा गढ़ बना सकता है। और ये conspiracy थ्योरी जो बड़ी खतरनाक होती है, जैसे एक conspiracy थ्योरी एरिया 51, उसका मैंने लेक्चर लिया, आप देखिएगा कि वहां पे एलियंस है। अब दोस्तों है नहीं है, लेकिन एक conspiracy थ्योरी है। ये conspiracy थ्योरी ये एक र्यूमर की तरह बहुत तेजी से ये फैलती है। वो थ्योरी जो एक साजिश के तहत गढ़ी गई हो ताकि लोग उस पर विश्वास कर लें और किसी पर्टिकुलर इंसान से नफरत करने लगे या आइडियोलॉजी से नफरत करने लगे। तो बहुत सारी conspiracy थ्योरी जो है वो फ्री मेसन्स और इल्यूमिनाटीज के साथ रही है। तो ये चीज है। अब जब ये, अब देखिए भाई, ये तो आप समझिए कि ये सीक्रेट ऑर्डर तेजी से फैलने लगा। ऐसा बोला जाता है कि आइजैक न्यूटन भी इल्यूमिनाटीज का पार्ट थे। अब ये जैसे जैसे फैलने लगा तो कैथोलिक चर्च, भाई चर्च का पूरा कंट्रोल, तो सत्रह सौ चौरासी, पचासी, सत्तासी, नब्बे में इनको आउटलॉ कर दिया। यहां तक इल्यूमिनाटीज को पनिश किया जाता था, ये अंडरग्राउंड हो गए। और ऐसा बोला जाता है कि जो फ्रेंच रेवोल्यूशन आया उसमें भी इल्यूमिनाटीज का हाथ था, उन्होंने इन्फ्लुएंस किया। भाई इनके पॉलिटिकल आइडियाज सत्रह सौ छिहत्तर में आए और फ्रेंच रेवोल्यूशन में कैसे ऐसे कॉन्फिडेंस हो सकता है कि जो ये आइडियाज बता रहे थे कि इसमें रिलीजन नहीं होना चाहिए, चर्च को हटा दो और एनलाइटनमेंट लेके आएंगे, लिबर्टी लेके आएंगे, वही सारे आइडियाज फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी थे। एम क्या था ग्रुप का कि पॉलिटिकल डिसीजन को इन्फ्लुएंस करे और मोनार्की और चर्च को डिस्टर्ब करे, क्योंकि उस समय बहुत बुरी हालत थी दोस्तों। चर्च और ये मोनार्की ये मिलके एक ऐसा मायाजाल बनाती थी कि लोगों के लिए जीना बड़ा मुश्किल हो गया था। बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स थे इसमें, बहुत सारे, एक के बाद एक इंटेलेक्चुअल्स इसमें जुड़ते गए। यहां तक गोएथ जो हो गए और ड्यूक हो गए, वाइमार हो गए, साथ ही साथ आइजैक न्यूटन भी ऐसा बोला जाता है कि Illuminati के पार्ट थे। देखिए ये सब बोला जाता है, थे नहीं थे पता नहीं, क्योंकि ये सीक्रेटली काम करते थे ऐसा।
अब इनका जो सिंबल है ये बर्ड है, आउल ऑफ मिनर्वा, जो कि रोमन गॉडेस ऑफ विजडम है, मेन सिंबल बना इल्यूमिनाटीज का, विजडम के लिए ये काम करते थे। अब धीमे धीमे इनकी मेंबरशिप जो है वो इंक्रीज होने लगी। आप समझ रहे हो, शुरुआत में पहले तो पांच लोगों ने बनाई, फिर नौ हुए, फिर उसके बाद साढ़े छह सौ, फिर ढाई हजार। अभी इनका एक फेसबुक पेज है, उसमें भी अच्छी खासी दो से तीन लाख की मेंबरशिप है। अब Illuminati के मेंबर्स ने फ्री मेसन्स को ज्वाइन किया। फ्री मेसन्स को इनका ज्वाइन करने का इसीलिए यह था कि क्योंकि देखिए धीमे धीमे दे वर आउटलॉड, बहुत सारे देशों में इनको बैन कर दिया गया क्योंकि ये पॉलिटिकल मूवमेंट चला रहे थे भाई, तो ये तो खतरा थे देश के लिए, तो इनको बैन कर दिया गया। तो इन्होंने दूसरी सीक्रेट सोसाइटी को ज्वाइन किया, ठीक है। और उसके बाद जो फ्री मेसन्स थे उनको इन्फ्लुएंस करना शुरू किया कि आप जो है वो Illuminati में आ जाओ। तो इसीलिए अमेरिका में फ्री मेसन्स को लेके, फ्री मेसनरी को लेके काफी ज्यादा दिक्कत रही है, समझ रहे हैं। शुरुआत में तो इल्यूमिनाटीज ने किसी पे ट्रस्ट किया ही नहीं, ये किसी पे भी भरोसा नहीं कर, भरोसा नहीं करते थे। अजीब गरीब इनके रिचुअल्स होते थे क्योंकि इनको लगता था कि अगर किसी को भी बता देंगे तो हम मार दिए जाएंगे। इनलाइटनमेंट लाना चाहते थे, रैशनल थॉट, सेल्फ रूल लाना चाहते थे, क्लरिक्स के बिल्कुल अगेंस्ट थे, ये चीज था। अब क्या ये सब वाकई में हुआ? मतलब एक बहुत बड़ी डिबेट ये है, ये Illuminati के रिचुअल्स थे, हालांकि ज्यादातर रिचुअल जो है वो अननोन है, लेकिन जैसे मैंने एक मूवी देखी थी द डाविंची कोड, उसमें बताते कि अजीब और गरीब इनके रिचुअल्स थे, और इसमें रिचुअल्स में ऐसा बोला जाता है कि शायद शायद मुझे इसका आइडिया बिल्कुल भी नहीं है इल्यूमिनाटीज का, कि इसमें सेक्सुअल रिलेशंस भी शामिल होता था, बट मुझे नहीं पता ये सच है कि नहीं। कई बार ये लिस्ट बनाते थे अपनी वीकनेसेस की, कई बार जो एनिमीज होते थे उनका नाम लिखते थे, कई बार कुछ ऐसे थे जो अपने पर्सनल इंटरेस्ट को सैक्रिफाइस करके Illuminati को ज्वाइन करते थे कि हमको कुछ नहीं करना, बस आपके लिए काम करना है, ऐसा। अब क्या वाकई में Illuminati दुनिया को कंट्रोल करते हैं या कंट्रोल करने में सफल हुए? देखिए हिस्टोरियंस मानते हैं कि Illuminati जो है वो ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे, है ना, बहुत ही कम सक्सेसफुल रहे। आ, ऐसा बोला भी जाता है कि आजकल जो बड़े बड़े जैसे बिल गेट्स हो गए या वर्ल्ड बैंक के जो लीडर्स हो गए, अब जो Illuminati है उनका फॉर्म चेंज हो गया है, वो इनके द्वारा दुनिया को कंट्रोल करते हैं, नया ऑर्डर लेके आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल सच नहीं है, मुझे तो कम से कम ऐसा नहीं लगता।
तो ये था, और बहुत लोग इसको ज्वाइन भी करना चाहते थे। लेकिन दोस्तों धीमे धीमे Illuminati को खत्म किया जाने लगा। 1725 के जो ड्यूक ऑफ बावेरिया थे कार्ल थियोडोर, उन्होंने सीक्रेट सोसाइटी को बैन किया और बहुत स्ट्रिक्ट पनिशमेंट था अगर कोई भी इल्यूमिनाटीज को ज्वाइन करता या कुछ भी पब्लिश होता Illuminati के नाम से ऐसा। अब चर्चेस अराउंड द ग्लोब हम देखते हैं कि काफी इनके सिंबल जो हैं या मेसोनिक बिल्डिंग्स में इनके सिंबल जो हैं वो दिखते हैं। अब क्योंकि ये conspiracy थ्योरी है जिस पे विश्वास नहीं है, जिस पे जिसको प्रॉपर स्थापित नहीं किया जा सकता, उसमें मूवीज मस्त बनती है, ठीक है, पूरी दुनिया को एक्साइट करने के लिए, फ्री एड्रेनलिन रश। अब सोसाइटी जो है इनकी बढ़ने लगी, बताया, लेकिन वही है कि ज्यादा देखिए जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा ये बड़े खतरनाक हो जाते हैं अगर ये बढ़ जाते तो, है ना, समझ लीजिए वाकई में पूरी दुनिया में रेवोल्यूशन आ, आ जाता। तो ये रीजन था, ठीक है। कार्ल थियोडोर जो, जो थे ड्यूक ऑफ बवेरिया, उन्होंने बोला कि सब सस्पेक्ट करो, जो भी शकभर है सस्पेक्ट करो और इतनी बुरी मौत दो, खत्म हो जाइए। लेकिन बहुत सारी कॉन्स्पिरेसीज थ्योरीज हैं, जैसे जॉर्ज वॉशिंगटन जो कि फर्स्ट प्रेसिडेंट, तो उन्होंने बोला था कि Illuminati जो है वो बहुत बड़ा थ्रेट है, और ये इनका ये मानना था कि बहुत सारे मेंबर्स जो है वो अभी भी एग्जिस्ट कर रहे हैं। और थॉमस जेफरसन को भी, अमेरिका के जो प्रेसिडेंट थे, ऐसा बोला जाता था कि थॉमस जेफरसन भी Illuminati के सीक्रेट मेंबर हैं। और आज भी ऐसे बहुत सारे लोग, बहुत सारे प्रेसिडेंट को ये बोला जाता है they are the members of Illuminatis. Conspiracies theories पढ़ी, बड़ी मजा आएगी आपको। तो क्या वाकई में Illuminatis फ्री मेसन से रिलेटेड है? देखिए अमेरिका में तो बहुत सारी ये conspiracy थ्योरीज अमेरिका में बहुत चलती है। अमेरिका ना, इसीलिए आप देखते हो ना कि एलियंस और उल्टी सीधी मूवीज आपको अमेरिका में ही मिलेगी, ठीक है, पता नहीं कहां से कहां रिलेट करते हैं, लेकिन भाई होती बहुत जबरदस्त है। तो अमेरिकन तो मतलब conspiracy थ्योरीज में स्टॉर्म एरिया 51 और पता नहीं क्या क्या, बड़ा मजा आता है उनको सुन के। तो इल्यूमिनाटीज का इतना डर नहीं था जितना फ्री मेसन्स का था, है ना। एंटी 1828 में अमेरिका में एंटी मेसोनिक पार्टी बनी थी जो कि फ्री मेसन्स को अपोज करती थी, और फ्री मेसन जो थे अमेरिका को काफी ज्यादा डराते भी थे। अमेरिका में फ्री मेसन्स की फ्री मेसनरी, हालांकि कोई एज सच इतना खतरनाक ग्रुप नहीं था, ग्रुप था बेसिकली फ्री मेसन्स का, एक फ्रेटर्नल ऑर्गेनाइजेशन थी, सेक्युलरिज्म को काफी ज्यादा प्रमोट करती थी, फ्रीडम को बहुत ज्यादा। अभी बहुत लोग, अब देखिए Illuminati खत्म ही हो गया था, लेकिन अभी इसका क्रेज जो है वो वापस आ गया है। जैसे Illuminati trilogy, Robert Shea, Robert Anton Wilson ने ये जो किताब निकाली ये बड़ी जबरदस्त हुई। फिर इसके बाद एंजल एंड डीमंस, इनकी जो किताब थी और इनकी जो मूवी आई है एंजल एंड डीमंस पे, वो बड़ी फेमस हुई। अभी अगर conspiracy थ्योरीज की बात करें तो ये बोला जाता है कि भाई जस्टिन बीबर हो गए, मैडोना हो गए, एमिनम हो गए, केटी पेरी हो गए, बियॉन्स, जेजेड, बहुत सारे लोग इल्यूमिनाटीज का हिस्सा हैं। बाद में एक बार बियॉन्स ने बोला भी था, अरे यार क्या ये सब रूमर्स है, इसको बंद करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और रूमर ये भी है कि Illuminati का जो हेडक्वार्टर है वो डेनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नीचे लोकेटेड है। अब ये कितना सही है कितना गलत पता नहीं, लेकिन दोस्तों ये Illuminati है। फिलहाल Illuminati जो है वो एग्जिस्ट करती है नहीं करती है मुझे नहीं पता, लेकिन ये लेक्चर थोड़ा इंटरेस्टिंग था, मुझे लगा कि चलिए आपको बता ही देते हैं, टॉपिक मतलब इंटरेस्टिंग था। इल्यूमिनाटीज का जन्म बहुत अच्छे के लिए हुआ था, बहुत मतलब काफी ज्यादा ये लोग सपोर्ट करते थे कि हाँ वाकई में दुनिया में नया ऑर्डर आना चाहिए, लोगों के लिए ये बात करते थे, जो लोग इतना परेशान है उनके लिए बात करते थे। और उस समय की सीक्रेट सोसाइटी वाकई में काबिल तारीफ थी। लेकिन उसके बाद धीमे धीमे क्योंकि ऐसे लॉज आने लगे कि भाई अगर ये कोई भी सीक्रेट सोसाइटी अगर ये लोग घूमेंगे तो उनको पकड़ो, धीमे धीमे ये ढलने लगा। तो छोटा सा लेक्चर आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.